नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Objective Center पर। जैसा कि यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे, हमारा वेल्डर का जो आईटीआई में पेपर पूछा जा रहा है उसी का ये हमारा ऑफिशियल PDF है। ये निम्मी से ही जो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं आपके आईटीआई के एग्जाम में। तो इस वीडियो में हम लोग आईटीआई का जो हमारा वेल्डर का सेमेस्टर फर्स्ट मॉड्यूल फर्स्ट है उसको हम लोग कवर करेंगे, जो कि पहला चैप्टर है हमारा induction training and welding process. दोस्तों हम आपका पूरा चैप्टर कंप्लीट करेंगे, ठीक। तो अगर वीडियो अच्छा लगेगा वीडियो को जरूर लाइक करिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमारा पहला क्वेश्चन है, देख सकते हैं, कह रहा है which operation is use to remove burr from a plate after cutting, यानी कि काटने के बाद एक प्लेट से बर को निकालने के लिए कौन सा ऑपरेशन यूज किया जाता है। ऑप्शन है आपका ब्रशिंग, फाइलिंग, स्क्रैपिंग, चीजलिंग। तो देखिए काटने के बाद एक प्लेट से बर निकालने के लिए हम लोग जो ऑपरेशन यूज करते हैं वह हमारा फाइलिंग कहलाता है, ठीक। तो दोस्तों यहाँ पर हमारा क्या हो जाएगा, फाइलिंग करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर हो जाएगा आपका फाइलिंग, ठीक। देखिए जो भी बर होते हैं, जो देखिए जैसे कि आप अगर कभी वेल्डिंग करते हैं तो वेल्डिंग जैसे ये कोई प्लेट है आपका, ठीक। अब इसके ऊपर जब हम लोग वेल्डिंग करते हैं, वेल्डिंग जब हम लोग इस पर करेंगे तो देखिए क्या होता है, इस पर कुछ छींटे पड़ जाती हैं वेल्डिंग की, ठीक। इसी को हम लोग बोलते हैं बर। अब इसको क्या करते हैं, यानी कि छोटे छोटे ये उभार बन जाते हैं। इस उभार को हम लोग दूर करने के लिए फाइलिंग, फाइलिंग देखिए हम लोग फाइल आप नाम सुने होंगे, फाइल, फाइल मतलब होता है आपका रेती, ठीक। और रेती से जो क्रिया की जाती है वह हमारा फाइलिंग कहलाता है, ठीक। तो अब ये देखिए जब हम लोग रेती ले लेंगे तो रेती इस तरह से हमारा जो रहता है, इस तरह से आप लोग देखे होंगे, ये रेती रहता है इस तरह से जो रेती रहता है इसी को हम लोग रेती बोलते हैं, इंग्लिश में इसे फाइल बोलते हैं। अब इसकी सहायता से ये जो छोटे छोटे उभार रहते हैं इसको हम लोग क्या करते हैं, रगड़ रगड़ कर हम लोग इस जो छोटे छोटे उभार रहते हैं रगड़ रगड़ कर उसको हम लोग घिस देते हैं और वो प्लेन हो जाता है और देखने में अच्छा लगता है, ठीक। तो ये हमारा हो जाएगा। और ये जो प्रोसेस होता है हमारा फाइलिंग कहलाता है। और किससे की जाती है, तो फाइल यानी कि रेती से की जाती है फाइलिंग, ठीक। तो ये आपको क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, ठीक। तो यहाँ पर फाइलिंग आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलते हैं दोस्तों हम लोग दूसरे क्वेश्चन पे। दूसरा क्वेश्चन यहाँ पर देखिए हमारा क्या कह रहा है, कह रहा है which is used for handling hot job, यानी कि किसका प्रयोग हम लोग गर्म जॉब को पकड़ने के लिए करते हैं। तो देखिए अगर आपका जॉब गर्म है जिस पर आप लोग काम कर रहे हैं तो उसको अगर पकड़ना है तो उसके लिए हम लोग जो यूज करते हैं वह चिमटा, यानी कि हम लोग टोंग्स का यूज करते हैं। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा हमारा, B answer correct, sorry A answer correct हो जाएगा, टोंग्स यानी कि चिमटा। चिमटे की सहायता से हम लोग क्या करते हैं, गर्म जाब को पकड़ते हैं। चिमटा आप लोग देखे होंगे आपका कुछ इस तरह से रहता है, इस तरह से आपका चिमटा रहता है और यहाँ पर इस तरह से, इसी को हम लोग बोलते हैं चिमटा, ठीक। तो अब इसी की सहायता से हम लोग गर्म जाब को पकड़ते हैं।
देखिए दोस्तों यहाँ पर तीसरा क्वेश्चन यहाँ पर कि which part of the hammer fits into the handle for its rigidity. हथौड़े का कौन सा हिस्सा इसकी कठोरता को संभालने के लिए इसके हैंडल में फिट किया जाता है? ऑप्शन है फेस, पिन, चिक, वेज। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर हम जो भी आपको आंसर प्रोवाइड कर रहे हैं यह निम्मी के द्वारा ही दिया गया आपका आंसर की है, ठीक। और इसी तरह से आपको एग्जाम में टिक करके आना है जो हम आपको बता रहे हैं। अब देखिए यहाँ पर यह होगा कि हथौड़े का कौन सा हिस्सा इसकी कठोरता को संभालने के लिए इसके हैंडल में फिट किया जाता है। तो देखिए ये जो रहता है हमारा, ये रहता है हमारा वेज, ठीक। तो यहाँ पर हमारा तीसरे का डी आंसर करेक्ट हो जाएगा, वेज की कठोरता को संभालने के लिए वेज हैंडल में फिट किया जाता है। हथौड़े का कौन सा हिस्सा, तो वेज वाला जो हिस्सा रहता है इसकी कठोरता को संभालने के लिए इसके हैंडल में फिट किया जाता है। अब देखिए यहाँ पर चौथा क्वेश्चन है, which is to wear for safety while handling thin sheet, यानी कि पतली चादर को संभालने के लिए कौन सी सुरक्षा को अपनाया जाता है। तो देखिए पतली चादर अगर आपको संभालना है तो पतली चादरों को अगर संभालना है तो उसके लिए हम लोग कौन सा यूज करेंगे, तो उसके लिए यूज हम लोग करते हैं हैंड ग्लव्स, यानी कि हाथ के जो दस्ताने होते हैं उसका प्रयोग हम लोग करते हैं पतली चादर को संभालने के लिए। क्योंकि आप लोग देखे होंगे जो भी मेटल के जो भी चादर होते हैं, ठीक, जो भी चादर होते हैं वो क्या होते हैं, काफ़ी नुकीले होते हैं, उनके जो किनारे होते हैं वो काफ़ी नुकीले होते हैं। अगर आप लोग ऐसे बिना दस्ताने के अगर आप लोग यूज कर रहे हैं उससे, तो आपका क्या होगा, वो हाथ आपका कटने का डर रहेगा, ठीक। इसीलिए हमें क्या करना चाहिए कि जब भी हम लोग मेटल रहे कोई भी, अगर उसका मेटल का चादर है, पतली चादर है, तो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, हाथ के दस्ताने या हैंड ग्लव्स का प्रयोग करते हैं ताकि हाथ हमारा कटे ना, ठीक। अब देखिए पांचवा क्वेश्चन है यहाँ पर कि what is the type of clamp. ये जो आपको फिगर में क्लैंप दिख रहा है ये किस प्रकार का क्लैंप है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए जो आपका क्लैंप है, आपको यहाँ पर देखिए क्लैंप आपको किस तरह से दिख रहा है, आप लोग देख सकते हैं ये इस तरह से आपका क्लैंप दिख रहा है। तो ये हमारा क्या कहलाएगा, सी क्लैंप कहलाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं आपका ए आंसर करेक्ट हो जाएगा, सी क्लैंप, ठीक। अब देखिए यहाँ पर छठा क्वेश्चन है, which file is having its width parallel throughout its length. किस फाइल की चौड़ाई पूरी लंबाई तक समानांतर होती है। तो देखिए जो फाइल, जिस फाइल की चौड़ाई पूरी लंबाई में समानांतर होती है वह हमारा कहलाता है हैंड फाइल, ठीक। तो दोस्तों यहाँ पर आपका हैंड फाइल करेक्ट आंसर हो जाएगा option number B, hand file. तो जो हैंड फाइल होती है उसकी जो चौड़ाई होती है वह पूरी लंबाई तक समानांतर होती है। देखिए दोस्तों यहाँ पर सातवां क्वेश्चन है, what are the gas flame combination used for welding ferrous and non ferrous alloy. कौन सी गैस वेल्डिंग फ्लेम लौह और अलौह धातुओं की वेल्डिंग के लिए प्रयोग की जाती है। यानी कि लौह और अलौह धातुओं की अगर वेल्डिंग करनी है तो हम लोग किस प्रकार के वेल्डिंग गैस का प्रयोग करेंगे। तो देखिए इसके लिए हम लोग जो यूज करते हैं वो रहता है हमारा एसिटिलीन और ऑक्सीजन। ठीक, तो एसिटिलीन और ऑक्सीजन का हम लोग प्रयोग करते हैं, एसिटिलीन गैस और ऑक्सी एसिटिलीन। जो हमारा गैस रहता है वो हमारा ऑक्सी एसिटिलीन गैस रहता है, जो कि कॉम्बिनेशन है एसिटिलीन और ऑक्सीजन का। ठीक, ये हो जाएगा। सातवां क्वेश्चन हो गया हमारा। अब इसके बाद आठवां क्वेश्चन है, which nozzle U size is selected to cut 15 M M thick M S plate. 15 M M मोटी एम एस प्लेट को काटने के लिए किस नोजल आकार का चयन किया जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए कि 15 एम एम अगर आपको मोटी एम एस प्लेट है तो इसको काटने के लिए जो नोजल की साइज होनी चाहिए वह 1.2 एम एम होनी चाहिए। ठीक, तो यहाँ पर आपका 8 का बी आंसर करेक्ट हो जाएगा, 1.2 एम एम। देखिए यहाँ पर नौवां क्वेश्चन है, which is the hottest point in a oxyacetylene flame. जो ऑक्सी एसिटिलीन ज्वाला होती है उसमें जो सबसे गर्म बिंदु होता है वह कितना डिग्री सेल्सियस होता है। तो देखिए ऑक्सी एसिटिलीन जो फ्लेम होती है उसका जो हॉटेस्ट पॉइंट होता है वो रहता है आपका 3000 से 3200 डिग्री सेल्सियस तक। तो यहाँ पर आपका बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर दसवां क्वेश्चन है, what is mark as part mark as X of a portable cutting machine. आपको चित्र में ये जो पोर्टेबल कटिंग मशीन दिख रही है इसमें जो आपका यक्स भाग है ये वाला आप लोग देख सकते हैं, ये हमारा कौन सा पार्ट है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर ये जो भाग होता है ये हमारा वर्टिकल कंट्रोल, यानी कि ये जो ऊर्ध्वाधर होते हैं इसी को कंट्रोल करने का कार्य करता है, यानी कि उस पर नियंत्रण रखता है। तो लंबवत नियंत्रण या वर्टिकल कंट्रोल यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक, अब देखिए दोस्तों यहाँ पर है हमारा ग्यारह नंबर का क्वेश्चन कि what safety measure to be taken while performing hexa cutting. Hexa cutting करते समय क्या सुरक्षा उपाय किया जाना चाहिए। तो देखिए अगर हेक्सा कटिंग आप लोग कर रहे हैं तो उस समय हमें जो सुरक्षा बरतनी चाहिए वो मेन सुरक्षा ये रहता है कि, कि blade secure with adequate tension, यानी कि ब्लेड पर्याप्त तनाव के साथ सुरक्षित रखना चाहिए। ठीक, तो हेक्सा जब भी आप लोग यूज करते हैं, हेक्सा मतलब होता है आपका ये जो आपका रहता है इस तरह से आरी, ठीक, उसमें जो ब्लेड लगे रहते हैं, इसका मतलब ये पूछा गया है, इसमें जो ब्लेड रहता है आपका इसी के बारे में यहाँ पर पूछा गया है। ठीक, तो इसमें कह रहा है कि हेक्सा करते समय जो सुरक्षा उपाय क्या करना चाहिए। तो देखिए हमारा यही रहता है कि ब्लेड में जो पर्याप्त तनाव के साथ सुरक्षित रखना चाहिए, यानी कि हम लोग जो ये ब्लेड यूज करते हैं इस ब्लेड को क्या करना चाहिए, हमेशा टाइट रखना चाहिए। टाइट रहेगा तभी ये अच्छे तरीके से काम कर पाएगा, और नहीं तो आपका ये अगर ढीला रहेगा तो ये क्या होता है, लच फ्लेक्सिबल रहेगा तो ये काट नहीं पाएगा और दुर्घटना से टूट भी सकता है वो। ठीक, तो इसलिए हमें क्या चाहिए कि ब्लेड पर्याप्त तनाव के साथ सुरक्षित रह, रखना चाहिए। ठीक, देखिए बारह नंबर का क्वेश्चन यहाँ पर, which of the following injury is common in gas welding. निम्नलिखित में से कौन सी चोट गैस वेल्डिंग में आम है? ठीक, ऑप्शन है आपका electric shock, burns due to flame, bleeding due to cut journey injury, इसके बाद है injury by hot flying particles. तो देखिए जो चोट गैस वेल्डिंग में आम होती है वो रहता है हमारा कि फ्लेम के कारण जलना। ठीक, तो फ्लेम के कारण जो जलना है यह आम बात होती है वेल्डिंग में। ठीक, अब देखिए यहाँ पर कह रहा है कि what is name of blow pipe part X show in the figure. X के रूप में जो ब्लो पाइप दिखाया गया है वह कौन सा है? तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये जो है हमारा यक्स वाला पार्ट, ये हमारा कहलाता है cutting oxygen control valve, oxygen काटने वाली नियंत्रण वाल्व है। तो कटिंग ऑक्सीजन कंट्रोल वाल्व यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर है हमारा चौदह नंबर का question, which nozzle show in figure requires replacement of nozzle. चित्र में दिखाए गए कौन से नोजल की प्रतिस्थापन की आवश्यकता है? तो देखिए यहाँ पर जिस नोजल को प्रतिस्थापन की आवश्यकता है उसको यहाँ पर चूज करना है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये जो आपका करेक्ट आंसर यहाँ पर हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका नोजल डी। इसको क्या है, प्रतिस्थापन करने की आवश्यकता है। ठीक, यहाँ पर आपका डी वाला आंसर करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर है हमारा अगला क्वेश्चन कि which nozzle show in figure indicates good condition nozzle. चित्र में दिखाए गए नोजल में अच्छी स्थिति के नोजल को दर्शाता है। तो देखिए जो अच्छी स्थिति के नोजल को दर्शाता है वही आपको चूज करना है। देखिए जो अच्छी स्थिति है वो है हमारा ऑप्शन नंबर सी वाला, ठीक, क्योंकि इसकी स्थिति अच्छी है, क्योंकि यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं इसमें काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, बाकी और सब कुछ में कुछ न दिक्कत है। देखिए यहाँ पर सोलह नंबर क्वेश्चन है, how many pressure gauges are in regulator gas welding plant. Regulator gas welding plant में कितने प्रेशर गेज होते हैं? तो देखिए दोस्तों रेगुलेटर गैस वेल्डिंग प्लांट में जो प्रेशर गेज होते हैं उनकी संख्या होती है चार। तो चार प्रेशर गेज होते हैं रेगुलेटर गैस वेल्डिंग प्लांट में, है, हो गया ये। इसके बाद सत्रह नंबर क्वेश्चन है, what procedure is followed to connect the cylinder to gas regulator in gas welding. Gas welding में सिलेंडर को गैस रेगुलेटर से जोड़ने के लिए क्या प्रक्रिया अपनाई जाती है? तो देखिए गैस वेल्डिंग में सिलेंडर को गैस रेगुलेटर से जोड़ने के लिए जो प्रक्रिया अपनाई जाती है वो रहता है open and close valve for few second, कुछ सेकंड के लिए खुला और बंद वाल्व का हम लोग यूज करते हैं। ठीक, अब देखिए यहाँ पर अगला क्वेश्चन है हमारा अठारह नंबर का कि which metal is used in manufacturer gas cylinder, निर्माण गैस सिलेंडर में किस सामग्री का उपयोग किया जाता है? तो देखिए निर्माण गैस सिलेंडर में जिस सामग्री का हम लोग यूज करते हैं वह सामग्री रहता है सॉलिड ड्रा स्टील। तो सॉलिड ड्रोन ड्रा स्टील रहता है हमारा, तो यहाँ पे इसका डी आंसर करेक्ट हो जाएगा। ठीक, देखिए यहाँ पर उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, which of the following metal is used for making nozzle in gas welding. निम्नलिखित में से किस धातु का उपयोग गैस वेल्डिंग में नोजल बनाने के लिए किया जाता है? तो देखिए नोजल अगर आपको बनाना है गैस वेल्डिंग के लिए तो उसमें हम लोग जो मटेरियल यूज करते हैं वह मटेरियल हमारा रहता है कॉपर, यानी कि तांबा रहता है। ठीक, यहाँ पर इसका सी आंसर करेक्ट हो जाएगा, तांबा। देखिए बीस नंबर क्वेश्चन है, what should be the angle for a double J butt joint. Double J butt joint के लिए एंगल यानी कि कोण कितना होना चाहिए? तो डबल जे बट ज्वाइंट के लिए जो एंगल होना चाहिए वह होना चाहिए ट्वेंटी डिग्री। तो यहाँ पर बीस का डी आंसर करेक्ट हो जाएगा, ट्वेंटी डिग्री। अब यहाँ पर देखिए इक्कीस नंबर क्वेश्चन है, what is the name of semi circular deposit on a weld bead. Weld bead का अर्ध परिपत्र को जमा करने वाले का नाम क्या है? तो देखिए इसका जो नाम होता है ये रहता है रेनफोर्समेंट, यानी कि सुदृढ़ीकरण। ठीक, तो वेल्ड बीड पर अर्ध परिपत्र को जमा करने वाले जो होते हैं वह सुदृढ़ीकरण है। देखिए यहाँ पर है बाईस number question, what is to be placed at the root of a weld to contain the molten metal. पिघली हुई धातु को शामिल करने के लिए एक वेल्ड की जड़ में क्या रखा जाना चाहिए? तो देखिए पिघली हुई धातु को शामिल करने के लिए एक वेल्ड की जड़ में हमें बैकिंग रखना चाहिए। ठीक, तो बैकिंग यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब यहाँ पर तेईस नंबर का क्वेश्चन है, which cut of files has two rows of teeth cut diagonally to each other. फाइलों को किस कट में दांतों की दो पंक्तियां आपस में तिरछी होती हैं? तो, तो ये जो तिरछी होती हैं वो हमारा रहता है डबल कट। ठीक, तो डबल कट यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, तेईस का बी आंसर करेक्ट हो जाएगा कि फाइलों की जो डबल कट होती हैं उसमें दांतों की जो दो पंक्तियां होती हैं आपस में तिरछी होती हैं। ठीक, अब देखिए यहाँ पर है हमारा चौबीस number question, which type of blade set is available in a hexa blade with one point zero zero M M pitch. Hexa blade में एक दशमलव जीरो जीरो एम एम पिच के साथ किस प्रकार का ब्लेड सेट उपलब्ध होता है? तो ये जो सेट उपलब्ध होता है ये आपका रहता है वेव स्ट्रैगर्ड सेट, वेव कंपित सेट। यहाँ पर आपका चौबीस का डी आंसर करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर है हमारा पच्चीस नंबर का क्वेश्चन। पच्चीस नंबर का क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है which cutting tool is used to remove excess material on flat surface. समतल सतह पर अतिरिक्त सामग्री को हटाने के लिए किस कटिंग टूल का उपयोग किया जाता है? तो देखिए समतल सतह पर अतिरिक्त अगर सामग्री है तो उसको हटाने के लिए हम लोग जो कटिंग टूल यूज करते हैं वह हमारा रहता है फ्लैट चीजल।
ठीक, यानी कि जो हमारा फ्लैट छैनी रहता है उसी का प्रयोग हम लोग करते हैं समतल सतह पर अतिरिक्त सामग्री को हटाने के लिए। ठीक, 26 नंबर क्वेश्चन है, which part of hammer is shaped to fit the handle rigidity rigidly, यानी कि हथौड़े का कौन सा हिस्सा हैंडल को कठोरता से फिट करने के लिए आकार में लाया जाता है। तो देखिए हथौड़े का जो हिस्सा हैंडल को कठोरता से फिट करने के लिए आकार में लाया जाता है वो हमारा रहता है आई होल। तो आई होल यहाँ पर 26 का भी आंसर करेक्ट हो जाएगा, आई होल। 27 नंबर क्वेश्चन है, what happened if bench vice is over tightened, अगर बेंच वाइस को कड़ा कर दिया जाए या टाइट कस दिया जाए तो क्या होता है। तो देखिए अगर आप बेंच वाइस को कड़ा कर दिए जाए तो होता क्या है कि जो स्पिंडल होता है वह डैमेज हो जाता है। ठीक, तो स्पिंडल क्या होता है, क्षतिग्रस्त हो जाता है अगर बेंच वाइस को कड़ा कर दिया जाता है। ठीक, देखिए यहाँ पर है 28 number question, which treatment you should give to a person who suffered from electric shock, बिजली का झटका झेलने वाले व्यक्ति को आपको क्या उपचार देना चाहिए। तो देखिए दोस्तों इसके लिए जो उपचार देना चाहिए कि अगर कोई व्यक्ति बिजली का झटका झेल रहा है तो व्यक्ति का सबसे पहले जो उपचार होना चाहिए वो रहता है आपका कि कीप वार्म एंड कंफर्टेबल, गर्म और आरामदायक रखें उसे। ठीक, अब देखिए यहाँ पर 29 नंबर का क्वेश्चन है, how much gap is maintained between the grinding wheel and the work rest on a pedestal grinder. Grinding wheel और वर्क रेस्ट के बीच एक पेडेस्टल ग्राइंडर के बीच कितना अंतर रखा जाता है। तो देखिए ये जो अंतर रखा जाता है 2 से 3 एम एम का अंतर रखा जाता है। ठीक, अब देखिए यहाँ पर 30 number question, which tool is use to open the cylinder valve. जो सिलेंडर वाल्व होते हैं उसको खोलने के लिए हम लोग किस प्रकार के उपकरण का प्रयोग करते हैं। तो देखिए सिलेंडर वाल्व को खोलने के लिए हम लोग जो उपकरण प्रयोग करते हैं वह उपकरण हमारा रहता है स्पिंडल की। स्पिंडल की की सहायता से हम लोग सिलेंडर वाल्व को खोलते हैं। तो तीस के यहाँ पर बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। इकतीस नंबर क्वेश्चन है, which material is use to check the leakage of acetylene regulator. Acetylene regulator के रिसाव की जांच करने के लिए हम लोग किस सामग्री का प्रयोग करते हैं। तो देखिए एसिटिलीन रेगुलेटर कनेक्शन का अगर लीकेज है तो उसको अगर जांच करना है तो उसमें हम लोग सोप वाटर का प्रयोग करते हैं। तो सोप वाटर यानी कि साबुन का पानी का प्रयोग हम लोग करते हैं अगर एसिटिलीन रेगुलेटर कनेक्शन में रिसाव की जांच करनी है तो। ठीक, अब बत्तीस नंबर क्वेश्चन है, what action to be taken if a person in steel contact with electric supply. यदि कोई व्यक्ति अभी भी विद्युत आपूर्ति के संपर्क में है तो क्या कार्रवाई की जाएगी। तो देखिए सबसे पहले क्या है कि अगर कोई व्यक्ति अगर विद्युत के संपर्क में है तो सबसे पहले हमें क्या करना चाहिए कि उसे पहले सूखी लकड़ी की सहायता से क्या करना चाहिए, उसके संपर्क को तोड़ देना चाहिए। अन्यथा क्या होगा कि वो आपका आग भी लगने का डर हो जाएगा, क्योंकि पता है अगर ज़्यादा ये हो गया है, लाइट में अगर है ज़्यादा विद्युत आपूर्ति होती है तो एक निश्चित समय के बाद क्या होता है कि आग पकड़ सकती है। ठीक, तो उसको लिए क्या करना चाहिए, या फिर अगर आप लोग खुद ही छुड़ाने जाएंगे हाथ से तो आप खुद पकड़ सकता है। इसलिए हमें क्या करना चाहिए कि जो सूखी लकड़ी हो उसी की सहायता से हमें क्या करना चाहिए, जो विद्युत का संपर्क है उसे हमें तोड़ देना चाहिए। ठीक, अब देखिए यहाँ पर है हमारा तैंतीस नंबर का question, what is done to avoid injury to fingers after hacksawing और chiselling a metal piece. Hacksawing या चीजलिंग के बाद उंगलियों को धातु के टुकड़े की चोट से बचाने के लिए क्या किया जाता है? तो देखिए हैक्साइंग या चीजलिंग के बाद उंगलियों को धातु के टुकड़े की चोट से बचाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, डीबुरिंग करते हैं। ठीक, तो डीबुरिंग यहाँ पर आपका तेईस तैंतीस का डी आंसर करेक्ट हो जाएगा। चौंतीस नंबर क्वेश्चन है, which is the method welding करते समय फायर बैक को नियंत्रित करने की कौन सी विधि है, यानी कि which is the method to control back fire while welding. ठीक, तो देखिए वेल्डिंग करते समय फायर बैक को नियंत्रित करने के लिए हम लोग जो विधि यूज करते हैं वह विधि रहते हैं कि क्लोज ऑक्सीजन कंट्रोल वाल्व, यानी कि ऑक्सीजन नियंत्रण वाल्व बंद करें। ठीक, तो यहाँ पर यह हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा कि ऑक्सीजन कंट्रोल वाल्व को बंद करें। देखिए यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन है पैंतीस नंबर का, which hand tool is use to remove excess adhering slag after gas cutting. Gas cutting के बाद अत्यधिक चिपकने वाले स्लैग को हटाने के लिए किस प्रकार के हैंड टूल का उपयोग किया जाता है? तो देखिए कटिंग के बाद अत्यधिक चिपकने वाले स्लैग को अगर हटाना है तो उसके लिए हम लोग जो हैंड टूल यूज करते हैं वह हमारा हैंड टूल रहता है चीजल, यानी कि छैनी। यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए यहाँ पर सैंतीस नंबर क्वेश्चन है, what precautions you you will follow in gas welding to avoid fire accident. अग्नि दुर्घटनाओं से बचने के लिए आप गैस वेल्डिंग में क्या सावधानी बरतेंगे? तो देखिए अग्नि दुर्घटनाओं से बचने के लिए गैस वेल्डिंग में जो सावधानी बरतनी चाहिए वो रहता है कि keep away the inflammable material, यानी कि जो ज्वलनशील पदार्थ होते हैं उसको दूर रखना चाहिए जहां आप वेल्डिंग करते हैं। ठीक, तो जहां आप लोग वेल्डिंग करते हैं अगर उसके आसपास में ज्वलनशील पदार्थ है तो उसे क्या करना चाहिए, दूर रख देना चाहिए, वरना क्या है कि वेल्डिंग का अगर चिंगारी उसके पास जाता है तो वो आग लगने का खतरा बन जाएगा। थर्टी सेवन नंबर का क्वेश्चन है, अब यहाँ पर देख सकते हैं, which injury is to be covered immediately by clean cloth on affected portion by the of the body. शरीर के प्रभावित हिस्से को किस साफ कपड़े से तुरंत ढकना चाहिए? तो देखिए इसके लिए क्या करना चाहिए, कि जलने की चोट, बर्न इंजरी, आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा कि शरीर के प्रभावित हिस्से को जलने की चोट साफ कपड़े से तुरंत ढकना चाहिए। तो अगर जलने की चोट है तो साफ कपड़े से हमें उसे ढक देना चाहिए। ठीक, तो सैंतीस का यहाँ पर आपका बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर है हमारा अड़तीस नंबर का क्वेश्चन। अड़तीस नंबर का क्वेश्चन कह रहे हैं, why should a welder cloth be free of oil और ग्रीस वाइल वेल्डिंग, यानी कि वेल्डिंग करते समय वेल्डर के कपड़े तेल या ग्रीस से मुक्त क्यों होना चाहिए। तो देखिए वेल्डिंग करते समय वेल्डर के कपड़े तेल या ग्रीस से मुक्त इसलिए होना चाहिए ताकि क्या हो कि to avoid catching of fire, आग को पकड़ने से बचा जा सके। ठीक, तो यहाँ पर आपका सी आंसर करेक्ट हो जाएगा, अड़तीस का सी आंसर करेक्ट हो जाएगा कि वेल्डिंग करते समय वेल्डर के कपड़े तेल या ग्रीस से मुक्त होना चाहिए ताकि आग पकड़ने से बचा जा सके। थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है, which is the treatment given to a person affected by accident on the spot. मौके पर दुर्घटना से प्रभावित व्यक्ति को कौन सा उपचार दिया जाता है। तो देखिए मौके पर दुर्घटना से प्रभावित व्यक्ति को जो उपचार दिया जाता है वो हमारा कहलाता है फर्स्ट एड, यानी कि प्राथमिक उपचार। अब देखिए यहाँ पर हमारा चालीस number question, which type of welding is done by a small hand weld gun with a non consumable electrode. गैर उपभोज्य इलेक्ट्रोड के साथ किस प्रकार की वेल्डिंग एक स्मॉल हैंड वेल्ड गुण द्वारा की जाती है। तो ये जो किया जाता है ये किया जाता है जी टी ए डब्ल्यू के द्वारा। तो गैस टंगस्टन आर्क वेल्डिंग यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इकतालीस नंबर क्वेश्चन है, how a defective cutting nozzle is cleaned and rectified in gas cutting torch. Gas cutting torch में दोषपूर्ण कटिंग नोजल को कैसे साफ और सुधारा जाता है। देखिए गैस कटिंग टॉर्च में दोषपूर्ण कटिंग नोजल को हम लोग जो साफ करते हैं और सुधारते हैं वह करते हैं कि नोजल क्लीनर के द्वारा प्लस इमरी पेपर के द्वारा। ठीक, तो यहाँ पर आपका डी वाला आंसर करेक्ट हो जाएगा। नोजल क्लीनर और इमरी पेपर के द्वारा हम लोग गैस कटिंग टॉर्च में दोषपूर्ण कटिंग नोजल को साफ और सुधारते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं आप बयालीस नंबर का क्वेश्चन है, what is the thickness of the plate that can be cut by using 0.8 mm cutting nozzle. Plate की मोटाई क्या है जिसे 0.8 एम एम कटिंग नोजल का उपयोग करके काटा जा सकता है। तो ये जो है हमारा रहता है up to six M M, up to six M M यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा बयालीस का ए।
अब देखिए यहाँ पर है हमारा तिरालीस नंबर का क्वेश्चन। अभी हमारा induction training and welding process ही चल रहा है। तिरालीस नंबर क्वेश्चन है, which gas flame combination is preferable for under water gas cutting of steel. Steel के अंडर वाटर गैस कटिंग के लिए कौन सी लव संयोजन बेहतर होती है? देखिए अगर स्टील के अंदर वाटर गैस कटिंग के लिए हम लोग जो गैस लव यूज करेंगे वो सबसे ज़्यादा सूटेबल रहता है ऑक्सीकोल गैस। तो ऑक्सीकोल गैस यहाँ पर आपका तिरालीस का ये आंसर करेक्ट हो जाएगा। ठीक, तो ऑक्सीकोल गैस का प्रयोग हम लोग स्टील के अंदर वाटर गैस कटिंग के लिए यूज करते हैं। चौवालीस नंबर क्वेश्चन है, what is the special method for safe storage of acetylene gas in cylinder. Cylinder में एसिटिलीन गैस के सुरक्षित भंडारण के लिए विशेष विधि क्या है? तो सिलेंडर में एसिटिलीन गैस के सुरक्षित भंडारण के लिए जो विशेष विधि होती है वो रहता है कि store as dissolved gas in liquid acetylene acetone, यानी कि तरल एसीटोन में घुलित गैस के रूप में संग्रहित। पैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, what is the method to produce a straight bevel cut. Straight bevelled cut बनाने की विधि क्या है? तो देखिए स्ट्रेट बेवेल्ड कट बनाने की जो विधि होती है वो रहता है कि using two straight bars clamped as a guide, एक गाइड के रूप में दो सीधे बार का उपयोग करना। छियालीस नंबर क्वेश्चन है, what are the impurities contained in generated acetylene gas. उत्पन्न एसिटिलीन गैस में निहित अशुद्धियां कौन सी होती हैं? तो देखिए एसिटिलीन गैस में जो निहित अशुद्धियां होती हैं वो अशुद्धियां रहती हैं हाइड्रोजन, लाइम डस्ट और अमोनिया और वाटर वेपर। ठीक, तो हाइड्रोजन, चूना धूल, अमोनिया और जलवाष्प यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर है सैंतालीस नंबर का question, which material is stored at the bottom compartment of acetylene gas purifier. Acetylene gas शोधक के निचले डब्बे में कौन सी सामग्री संग्रहित रहती है? तो देखिए इसमें जो सामग्री संग्रहित रहती है वो रहता है हमारा प्यूमाइक स्टोन। तो प्यूमाइक स्टोन यहाँ पर सैंतालीस का सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर है हमारा अगला क्वेश्चन अड़तालीस नंबर का, what is a resistance welding method, यानी कि एक रेजिस्टेंस वेल्डिंग विधि कौन सी है? तो देखिए रेजिस्टेंस वेल्डिंग जो मेथड है वो है हमारा स्पॉट वेल्डिंग। तो स्पॉट वेल्डिंग जो है हमारा ये रेजिस्टेंस वेल्डिंग विधि है। उनचास नंबर क्वेश्चन है, which safety device is use to protect face from ultraviolet rays while welding. Welding करते समय अल्ट्रावायलेट किरणों से चेहरे की रक्षा के लिए किस सुरक्षा उपकरण का उपयोग किया जाता है? तो इसके लिए किया जाता है हैंड शील्ड का प्रयोग। तो हैंड शील्ड यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा उनचास का सी। पचास नंबर क्वेश्चन है, which safety device is to be use to protect eyes while grinding. Grinding करते समय आंखों की सुरक्षा के लिए कुछ सुरक्षा उपकरण का उपयोग किया जाता है। तो देखिए ग्राइंडिंग करते समय आंखों की सुरक्षा के लिए हम लोग जो इस सुरक्षा उपकरण का प्रयोग करते हैं वो हमारा रहता है कि सफ़ेद चश्मा, व्हाइट गॉगल्स। ठीक, सफ़ेद चश्मा का प्रयोग हम लोग क्या करते हैं, ग्राइंडिंग करते समय आंखों की सुरक्षा के लिए पहनते हैं। अब देखिए यहाँ पर इक्यावन नंबर क्वेश्चन है, which safety device is use to protect the body from hot spatter while welding. Welding करते समय शरीर को गर्म स्पैटर से बचाने के लिए किस सुरक्षा उपकरण का प्रयोग किया जाता है? तो देखिए हॉट स्पैटर, गर्म स्पैटर से अगर आपको बचना है तो उसके लिए हम लोग जो सुरक्षा उपकरण यूज करते हैं वह सुरक्षा उपकरण रहता है कि लेदर एप्रॉन। तो लेदर एप्रॉन यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा कि वेल्डिंग करते समय समय शरीर को गर्म स्पैटर से अगर बचाना है तो उसके लिए हम लोग लेदर एप्रॉन का प्रयोग करते हैं। ठीक, बावन नंबर क्वेश्चन है, what is the purpose of providing root gap. Root gap प्रदान करने का उद्देश्य क्या है? तो देखिए रूट गैप प्रदान करने का जो उद्देश्य है वो है कि to increase depth of penetration, penetration की गहराई बढ़ाने के लिए हम लोग करते हैं। अब देखिए यहाँ पर है हमारा तिरपन नंबर का question, what is the fusion zone. Fusion zone क्या है? तो देखिए दोस्तों जो फ्यूजन जोन है ये हमारा है कि सरफेस ऑफ द जॉइंट, संयुक्त की सतह जो होता है हमारा फ्यूजन जोन होता है। तिरपन के यहाँ पर हमारा डी आंसर करेक्ट हो जाएगा। चौवन नंबर क्वेश्चन है, which tool is use to is to be used to remove slag on welded bead. Welded bead पर लावा हटाने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? तो देखिए वेल्डेड बीड पर लावा हटाने के लिए हम लोग जो उपकरण यूज करते हैं वह हमारा रहता है चिपिंग हैमर। चिपिंग हैमर यहाँ पर आपका चौवन का सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। ठीक, अब देखिए यहाँ पर पचपन नंबर क्वेश्चन है, what is you the use of oxidising flame. ऑक्सीकरण लौ का उपयोग क्या है? तो देखिए ऑक्सीकरण लौ का जो उपयोग है वह हमारा सुटेबल फॉर ब्रास वेल्डिंग, पीतल की वेल्डिंग के लिए उपयुक्त होती है। ठीक, यहाँ पर पचपन का बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। छप्पन नंबर क्वेश्चन है, what is the name of part mark as the X. X के रूप में ये जो चिन्हित भाग है, ये यक्स वाला जो पार्ट आपको दिख रहा है ये हमारा क्या है? तो देखिए दोस्तों यहाँ पर जो यक्स वाला पार्ट है ये है हमारा फ्रेम लेंथ एडजस्टमेंट कहलाता है। ठीक, इसकी सहायता से हम लोग क्या करते हैं, जो फ्रेम की लेंथ होती है उसको हम लोग एडजस्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि ये जो पिन है इसको हम लोग आगे पीछे खिसका सकते हैं पिन की सहायता। इसके बाद इसको यहाँ पर लॉक कर दिया जाएगा और यहाँ पर ये जो हमें ये पिन, ये जो यहाँ पर ब्लेड है इसको हम लोग अपने हिसाब से छोटा बड़ा लगा सकते हैं। ठीक, संतावन नंबर क्वेश्चन है, what are the main cause of accident while using a hammer. हथौड़े का उपयोग करते समय दुर्घटनाओं का मुख्य कारण क्या है? तो देखिए हथौड़े का उपयोग करते समय दुर्घटनाओं को जो मुख्य कारण होता है यहाँ पर आप लोग फिगर में देख सकते हैं, ये है हमारा कि पुअर फिटेड और ब्रोकन हैंडल, खराब ढंग से फिट हुआ हो या टूटा हुआ हैंडल हो तो दुर्घटना हो सकती है। ठीक, अब देखिए यहाँ पर है 58 number question, कह रहे हैं यहाँ पर what are the solutions for the safety in the gas welding. Gas welding में सुरक्षा के लिए उपाय क्या है? तो गैस वेल्डिंग में सुरक्षा के लिए जो उपाय है वह है हमारा कि work area free from flammable material, यानी कि ज्वलनशील पदार्थ को कार्य क्षेत्र से मुक्त रखना चाहिए। अब देखिए यहाँ पर 59 नंबर क्वेश्चन है, what is the treatment to a person having eye irritation caused by a arc flashes. Arc की चमक के कारण आंख में जलन होने वाले व्यक्ति के लिए क्या उपचार होता है? तो देखिए उपचार ये होता है कि use eye drop, eye drop का इस्तेमाल करना चाहिए यदि आर्क की चमक के कारण आंखों में जलन हो रही है तो। ठीक, अब देखिए यहाँ पर है हमारा हमारा साठ नंबर का क्वेश्चन कि which safety device is fitted to avoid explosion of acetylene generator due to high pressure. उच्च दबाव के कारण एसिटिलीन जनरेटर के विस्फोट से बचने के लिए कौन सा सुरक्षा उपकरण लगाया जाता है? तो इसके लिए लगाया जाता है कि हाइड्रोलिक बैक प्रेशर वाल्व। तो हाइड्रोलिक बैक प्रेशर वाल्व यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक, अब देखिए यहाँ पर इकसठ नंबर क्वेश्चन है, which type of fault in gas cutting process produce this cutting edge. Gas काटने की प्रक्रिया में किस प्रकार की गलती इसमें इस प्रकार की कटिंग एज के उत्पादन करती हैं? तो इसके लिए जो है आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा कि nozzle tip too high of the plate. जो नोजल टिप है वह प्लेट के बहुत अधिक ऊंची होना के कारण होती है। ठीक, बासठ नंबर क्वेश्चन है, what is the effect of ultraviolet and infrared rays if a welder exposed to that rays. यदि एक वेल्डर उस किरणों के संपर्क में आता है तो अल्ट्रावायलेट और इंफ्रारेड किरणों का क्या प्रभाव होता है? तो देखिए इससे आपका इफेक्ट ऑफ आई, आंखों पर प्रभाव पड़ता है इंफ्रारेड से और अल्ट्रावायलेट रेज से। ठीक, तिरसठ नंबर क्वेश्चन है, what is the reason for forming of irregular drag line in gas cutting process. Gas काटने की प्रक्रिया में अनियमित ड्रैग लाइन के बनने का क्या कारण होता है? तो देखिए अनियमित ड्रैग लाइन बनने का जो कारण होता है वो रहता है आपको ये यहाँ पर देख सकते हैं कि लो ऑक्सीजन प्रेशर के कारण ये होता है। ठीक, तो यहाँ पर आपका तिरसठ का करेक्ट आंसर हो जाएगा ए वाला। ठीक, आगे लो ऑक्सीजन प्रेशर। तो दोस्तों यहाँ पर ये हमारा समाप्त होता है पहला चैप्टर। दूसरा जो चैप्टर रहेगा हमारा वो रहेगा हमारा वेल्डिंग टेक्निक से। अगर वीडियो आपको अच्छा लगे हो तो वीडियो को जरूर लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.